आज्या कारकता एक दिन गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के आश्रम गए आश्रम और वहाँ के उपकरम देखकर वो बहुत प्रभावित हुए जिस तरह से आप यह आश्रम चलाते हैं में बहुत प्रभावित हुआ आप इने क्या उपदेश देते हैं? मैं समाज को कई अच्छे उपदेश देता हूँ मुख्यत है बढ़ों की आज्या का पालन अपने कर्तवियों की प्रती आधर और श्रद्धा इस बात को आप इतना महत्व क्यों देते हैं? आपने श्रवण की पित्र भक्ती के बारे में पढ़ा या कुछ देखा है? याद नहीं आ रहा पर मुझे लगता है कि मैंने पढ़ा है ये एक आज्याकारी लड़के की कहानी है वो अपने अंधे माता पिता की हर आज्या का पालन करता था मैंने श्रवण की पित्र भक्ती का एक नाटक बच्पन में पढ़ा था अपने अंधे माता पिता के पती श्रवण का प्रेम और उनकी हर आज्याका पालन इन्होंने मेरे मन पर गहरा प्रभाव डाला है कैसे उसने अपने वृद्ध माता पिता के प्रेम और आग्या पालन के लिए हर संकट का सामना किया मैं अपने शिक्षों को यही शिक्षा देता हूँ ये बात उन्हें एक अच्छा इंसान बनाने में मदद करती है सच कहा आपने हमें हमारे बड़ोद्वारा दी गई शिक्षा का अनुकरण करना चाहिए और उन्हें अपनी अगली पीडियों तक पहुचाना चाहिए